स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द पवित्र आत्मा का शब्द कर, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, जो लोग ये सुनकर आगे दूसरों को भेजते, वायरल करते, उनको हमेशा भेजने के लिए मदद कर। कोविड बीमारी और ब्लैक फंगस बीमारी से लोगों को बचा कर रख। सब कामा ये लोगों का करके दे और कोई भी बीमारी ये लोगों को सता रही है, उनका बदन में है, वो सब खत्म कर दे, आमीन। आज तारीख है 9 जुलाई 2021 में मानता हूँ परमेश्वर की जैसा, परमेश्वर का जैसा कि जो लोगों ने प्रचार पहले से सुन लिए है वो सब लोग पवित्र बन गए और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। माती अध्याय 18 शब्द 21। तब पतरस ने पास आकर यीशु मसीह से कहा, ये प्रभु, यदि मेरा भाई अपराध करता रहे तो मैं कितनी बार उसे क्षमा करूं? क्या 7 बार तक? यीशु ने पतरस से कहा, मैं तुमसे ये नहीं कहता कि 7 बार, वरना 7 बार के 70 गुने तक, लेकिन 7 बार के 70 गुने तक। 7 बार 70 कितना हो गया? 490, कम, कम से कम 500 बार हो गया। किसको? एक भाई को। इज़राइल का धर्म बोलता था कि 7 बार तू माफ कर, इसीलिए पतरस ने पूछा कि 7 बार मैं माफ करना चाहिए या कभी भी उसको नहीं माफ करूं, क्या करे? लिखा तो है 7 बार कर ले, लेकिन यीशु मसीह ने क्या बोला? 7 गुना सत्तर। बोले तो इसका मतलब क्या है कि जब तक तुम जिंदा रहे तब तक तू माफ करता रहने का। जब तू माफ करने का बंद किया बोले तो तू यीशु मसीह का चेला नहीं है। तू वापस से तेरा पुराना जीवन जो शैतान का था उसमें चले गया। तू परमेश्वर का बच्चा नहीं है। हमारा स्वर्ग पिता लोगों से इतना प्यार करता कि लोगों को बच जाने के लिए, ये नरक से, बीमारी से, लाचारी, गरीबी से बच जाने के लिए स्वर्ग पिता ने यीशु मसीह को भेजा। एक परमेश्वर होके इतना उसको सहना पड़ा। तो ये, तो यीशु मसीह हमको इधर क्या बोलता है? सत्तर बार नहीं, सात, सात बार सत्तर, सिर्फ सात बार नहीं, सात बार सत्तर। बोले तो मरते दम तक तुम्हारा जीवन यीशु का जैसा होना मांगता। जैसा प्रभु ने, स्वर्ग पिता ने हमको यीशु मसीह, यीशु मसीह भेजा और हमको वापस ये ईडन गार्डन में हमको भर्ती किया। एडम, आदम और ईव जैसा थे, ये फल खाने से पहला, पाप करने से पहला बिल्कुल परमेश्वर का जैसा थे, परमेश्वर के साथ में चलते थे, परमेश्वर उनके पास रहता था, परमेश्वर उनको मिलता था, बातें करता था। तो वही जीवन जीने के लिए हमको दोबारा से यीशु मसीह की तरफ से स्वर्ग पिता ने हमको दे दिया है, ये कृपा बना के हमको दे दिया है यीशु मसीह के द्वारा।
तो बिल्कुल हमको स्वर्ग पिता का जैसा अभी जो गलत में है, जो यीशु मसीह को गाली देते हैं, वो लोगों को भी स्वर्ग पिता उतना ही प्यार करता। लोग यीशु मसीह को गाली दे, किसी को भी गाली दे, लेकिन परमेश्वर का प्यार, स्वर्ग पिता का प्यार कभी भी कम नहीं होता। हर एक इंसान को परमेश्वर स्वर्ग पिता उतना ही प्यार करता। हमारा दुनिया का माँ बाप का जैसा नहीं। कोई बच्चा अपंग है, कोई बच्चा पढ़ने में तेज नहीं है, वो बच्चों को लोग माँ बाप कम प्यार करते हैं, कम चीज़ें उनको खाने को देते हैं, कम चीज़ें उनको पहनने को देते हैं, सब अच्छा चीज़ अच्छे बच्चों को देते हैं, ऊपर से ज़्यादा देते हैं। तो ऐसा नहीं है हमारा स्वर्ग पिता। इंसान कोई भी हो जाए, कितना भी बुरा हो जाए, कितना भी भिखारी हो जाए, भले उसको कीड़े पड़ गए, कीड़े उसको खा रहे, कुछ भी हो जाए, परमेश्वर का प्यार कम नहीं होता। ये जो लोग भुगत रहे हैं वो खुद की गलती से, नहीं तो अगर छोटे बच्चे हैं, पाँच साल सात साल के नीचे, पाँच साल के नीचे बच्चे, छः साल के नीचे, वो लोग उनके माँ बाप और बुजुर्ग लोगों के वजह से वो लोग मार खाते हैं। मैं इधर डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डालेगा। छोटे बच्चे छः साल से लेके बच्चे प्रचार करते हैं, लोगों की बीमारियां ठीक करते हैं, वो मैं अभी ये डिस्क्रिप्शन में डाल देगा। तो वीडियो ख़त्म होने के बाद वो भी तुम लोग देख लेना। जानवर के जैसा जिंदगी जिएगा तो पूरा परिवार का वाट लगेगा और तू खुद और तेरा पूरा परिवार और आने वाली पीढ़ी सब नरक में जाएंगे। तो इसमें गलती करेगा तो पूरा का पूरा का पूरा खानदान मार खाएगा, पूरा का पूरा पीढ़ी जो आने वाली है वो मार खाएगी। तो इसमें कुछ फायदा नहीं है। इसमें हम लोग बहुत शाना बनना मांगता है। ये स्वर्ग का राज में हम लोग बहुत शाना होना मांगता है। हमको ये राज कैसा भी पकड़ने का है। जैसा बम्बई में आप लोगों ने देखा है कि चलती गाड़ी में लोग कैसा चलान लगाते हैं, इतना भीड़ होता है, गाड़ी रुक गई, फिर से चालू पड़ गई, फिर भी लोग अंदर बाहर पूरा होता नहीं है, इतना भीड़ रहती है। तो गाड़ी चालू हो गया, फिर भी लोग चलान लगाते रहते। कोई लोग उतरते हैं, जिसको जगह नहीं मिला वो धक्का मार मार के गाड़ी चल पड़ी फिर भी उतरते हैं। कोई गाड़ी पकड़ने को उतर रहे, ऊपर चढ़ रहे हैं, गाड़ी तो चालू पड़ गई। तो हमको ये स्वर्ग का राज पकड़ने का है, कैसा भी पकड़ने का है, छोड़ने का नहीं। तू मरते, तू मरने से पहला तेरे को पकड़ने का है। तेरा सांस बंद गई, रुक गई, तू गया सीधा नरक में। मैं बच गया तो मेरे को दस महीना हो गया। तो हमको हमेशा मरते दम तक एज करने का है, सबको बख्शी देने का है, तभी कि हमको स्वर्ग का राज मिलता है। जो यीशु मसीह ने हमको जो प्रार्थना सुनाया है वो बोलता है कि तू पहला तेरे को खुद को माफ कर, उसके बाद तेरे को स्वर्ग पिता माफ करेगा तेरा गुनाह, तेरा पाप। तो जब तक हम दूसरों को मा, माफ नहीं करते हम लोग स्वर्ग में नहीं जाएंगे। मरते दम तक हम बिल्कुल परमेश्वर का जैसा इस जिंदगी में जीने का है। जैसा परमेश्वर बुरे लोगों को बुरी चीजें देता नहीं, बुरे लोगों को बीमारियां देता नहीं, बुरे लोगों को जिंदा मारता नहीं, वैसा ही मेरा भी जीवन बिल्कुल परमेश्वर का जैसा होना मांगता है, स्वर्ग पिता का जैसा। अगर मैं स्वर्ग पिता का जैसा नहीं बना तो इंसान गया काम का। लोग जो बुरा भुगतते हैं वो खुद के कारण से, अभी जो मैंने बोला है वो। लेकिन परमेश्वर कुछ बुरा देता नहीं, परमेश्वर किसी को जिंदा मारता नहीं, किसी को भी छोटी उम्र में जिंदा नहीं मारेगा। वो लोग गलत बोलते हैं, लोगों का सोच गलत है कि यीशु मसीह छोटे बच्चों को, आ, कम उम्र वाले लोगों को चाहता है कि स्वर्ग में उसकी मदद करे जाके उधर, क्योंकि उम्र में छोटे हैं, काम करने में अच्छे तगड़े हैं, तो इसीलिए स्वर्ग में जाके परमेश्वर को मदद करे। ये गलत है, ये सब झूठ है।
और ये कि, किसका अनुसार बोलते हैं वो भी तुम लोगों को आज मैं बोलता। एक जोब करके एक पुराना करार में एक अध्याय है, जाके देख ले। जोब करके एक किताब है पुराना करार में, अध्याय तीन शब्द पच्चीस। जोब वो उसका पूरा खानदान, अगर वो पूरा किताब पढ़ेगा तो चालू में उसका पूरा खानदान खत्म हो गया, ना, नाश हो गया। दस बच्चे गए, पूरा वो बड़ा आमिर आदमी था गांव में, पूरा उसका भैंस वगैरह सब कुछ जो उसका था पूरा खत्म हो गए। उसको कीड़े पड़ गए, उसका बीवी उसके ऊपर शराब डाला, तुम्हारा जो ये है भगवान है उसको तू छोड़ दे, वो तेरे को इतना मार देता है, तेरे को पूरा खत्म किया तेरा। तो उधर हमको मिलता है कि बहुत जान प्रचार में बोलते हैं कि मेरे को कौन जो बोलता है, मेरे को परमेश्वर ने दिया और परमेश्वर ने लिया। क्या बोलता है? परमेश्वर ने मेरे को अमीर किया, दस बच्चे दिए, बड़ा मेरे को गांव का राजा का जैसा बनाया, ताकतवर बनाया, लेकिन परमेश्वर ने ही वापस ले लिया। ऐसा करके वो गलत बोला। और एक जो गलत जो शब्द है किसका? जोब का। ये परमेश्वर का शब्द नहीं है, ये जोब का गलत शब्द है। वो लेके हमारा कैथोलिक लोग बोलते हैं कि परमेश्वर ने दिया, परमेश्वर ने वापस से निकाल के ले लिया। परमेश्वर ने मेरे से तोड़ के मेरे को मुसीबत में डाल के, मेरे को लाचारी बीमारी में डाल के मेरा वाट लगा दिया। ऐसा करके वो शब्द के अनुसार लोग बोलते हैं। इसलिए आज तो ये प्रचार खत्म होने के बाद डिस्क्रिप्शन में जा ले और पाँच दस मिनट में आप परमेश्वर का स्वर्ग पिता का बच्चा बन जाए और उसके बाद ये चौबीस घंटा ये प्रचार सुन ले, सुबह उठ के रिकॉर्डिंग कर ले और यूट्यूब पर चढ़ा दे। नहीं तो तू परमेश्वर का बच्चा नहीं बना। ये सच है। जैसा यीशु मसीह ने किया, उसके चेलों ने किया, वही हमको करना मांगता है।
और जब भी मैं ये करेगा तभी मैं परमेश्वर का बच्चा बनकर मरते दम तक जिएगा। तीन पच्चीस में ये जोब में मिलता है हमको कि उसका जो डर था वो हमेशा सोचता था, मैं इतना अमीर बन गया है, मेरा कोई ये चोरी करेगा, मेरे को कोई धोखा देगा, मेरा बच्चे हैं, बच्चे अभी इतना बड़े हो गए, गलत दिशा में चले गए हैं, उन बच्चों का वाट लगेगा, ऐसा करके वो हमेशा सोचता था। तो उधर जोब तीन पच्चीस में हमको मिलता कि उसका जो ये गलत सोच के वजह से वो सब उसको बुरा शैतान ने किया। किसने किया? शैतान। परमेश्वर किसी का गलत करता नहीं। जब तक तेरी सोच गलत होती नहीं, तेरे को कुछ बुरा होएगा नहीं। तेरी जो सोच है वो सीधा ठिकाने पे रहना मांगता है परमेश्वर के ऊपर। तुम हर घड़ी सोचना मांगता है कि मैं परमेश्वर का बच्चा है, जो दुनिया में है वो सब कुछ मेरा है, मेरे को बीमारी नहीं लगेगी, मेरे को लाचारी नहीं आएगी, मेरे को कुछ बुरा नहीं होएगा। ये हमेशा हम लोग सोचना मांगता है हर घड़ी। कुछ भी उल्टा सोचेगा तो शैतान तेरा बैंड बजा देगा। वो डर उसके मन में हमेशा थी और वो डर के वजह से शैतान ने उसको पूरा खलास किया। उसने गलत बोला, किसने? जोब ने, कि भगवान ने दिया भगवान ने लिया। लेकिन सच इसमें लिखा है कि जो उसकी गलती थी, जो डर की सोच थी, उसके वजह से शैतान ने उसका पूरा खत्म किया, उसको पूरा बिस्तर पे चढ़ा दिया। उसका हालत इतनी बुरी हो गई थी, वो बहुत खराब हो गई थी, उसका कभी भी मौत होने वाली थी, ऐसा उसकी हालात हो गई थी।
तो हमको हमारा कलीसिया में, सभाओं में, प्रचारों में बहुत गलत चीजें सुनने को देते हैं, सुनाई देती है, बहुत गलत चीजें। वो तू सुनेगा और उसके ऊपर तेरा दिमाग रहेगा तो तू गया काम का। पादरी का तो पादरी उसका तो जो होने वाला है वो उसको हो जाएगा, उसका लेना देना मेरे को नहीं है, तेरे को नहीं है उसका लेना देना। जो को, कोई लोग बोलता है उसको भुगतना पड़ता है, लेकिन सुनने वाले के ऊपर है। बोलने वाला कुछ भी बोलेगा, बोलने वाले को कोई रुका नहीं सकता, लेकिन सुनने वाले को क्या मन में लेने का है, क्या दिल में बसाने का है, वो सुनने वाले का ऊपर है। इधर से ले ले, इधर से छोड़ दे, उसको दिमाग में मत रख, दिल में मत डाल। पादरी बोले, हमारा पाप साहब भी बोले, कोई भी बोले, तेरे को कोई भी नहीं बचाएगा। तेरी बीमारी आया है कोई भी ठीक नहीं करेगा। तेरे को गरीबी आए, लाचार आए, भिखारी बन गए, कोई तेरे को बड़ा नहीं कर सकता। तेरा जीवन तेरे हाथ में है। पादरी, मादरी, बिशप, पाप साहब कोई नहीं आएगा। तो नरक से तेरे को कोई नहीं उठा के स्वर्ग में डालेगा, नहीं होता है। तुम भूल जा। नरक में जाने के बाद तू परमेश्वर से नहीं बोल भी नहीं सकता कि परमेश्वर वो मेरे को गलत पादरी ने सुनाया, बिशप ने सुनाया, वो लोग गलत कर रहे थे इसलिए मैं भी गलत रास्ते में निकला। तू नरक से परमेश्वर से बात भी नहीं कर सकता, ये तू उसको बोल भी नहीं सकता, ये तू सिर्फ शैतान को बोलो उधर नरक में। तेरा दुनिया में से ही प्रार्थना परमेश्वर को पहुंचता नहीं है। नरक तो दूर की बात है। नरक बोले तो परमेश्वर को और नरक से कुछ लेना देना नहीं है, वास्ता खत्म। तेरा जो कुछ करने का है, सुधारने का है, वो तू सुधर जा इस दुनिया में।
तो हमको कैथोलिक लोगों को बिल्कुल स्वर्ग पिता का जैसा बनने का है और स्वर्ग पिता का रूप है यीशु मसीह, क्योंकि यीशु मसीह ने बोला, जो भी मैं करता हूँ, जो भी मैं बोलता हूँ, वो सब मैं स्वर्ग पिता का देखने से, कहने से मैं करता हूँ। तो हर एक कैथोलिक को हमको यीशु मसीह का जीवन लेके पूरा का पूरा यीशु मसीह का जीवन हमको जीने का है। थोड़ा नीचे हो गया तो गया काम का, तेरे को शैतान कभी भी उड़ा सकता है। बाद में लोग क्या बोलते हैं, ये प्रीचर अच्छा था, जल्दी मर गया। वो परमेश्वर का बात नहीं है, वो प्रीचर ने कुछ गलती किया और प्रीचर मर गया। प्रीचर को ज़्यादा उम्र मिली नहीं है, सिर्फ चालीस मिल गया, पचास मिल गया, साठ मिल गया, नब्बे नहीं मिला, सौ नहीं मिला, तो क्यों मर गया? क्योंकि उसका जीवन बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा नहीं था जब भी वो मर गया तभी। क्योंकि शब्द हमको बोलता है, तेरे बुढ़े बुढ़े जब भी तुम बुढ़ा बन जाएगा ना, बुढ़ेपन में भी तू एक झाड़ जो पूरा जब भी छोटा रहता है तभी इतना फल देता है, इतना हीरा रहता है, वैसा तुम बन जाएगा। कभी तुम जब भी बुढ़ा रहेगा तभी भी वैसा ही तुम रहेगा, तेरा बदन में कुछ कम नहीं होएगा, कमजोरी ताकत में नहीं आएगी, आंखों का रोशनी नहीं जाएगी, दिमाग सट नहीं जाएगा। कोई भी चीज तेरा बदन का है वो बिल्कुल बच्चों का जैसा रहेगा करके शब्द बोलता है। जाके देख ले साम्स में, साम्स सैप एंड ग्रीन करके मार दे, sap and green, S A P G R E E N, sap and green Bible verse करके मार दे गूगल पे, मिल जाएगा। तो इधर अन्नाड़ी नहीं बनने का। दुनिया में जितना तो अन्नाड़ी बनता है उतना तेरे को मौत जल्दी आती है, उतनी ज्यादा वाट तेरी लगती है, बीमारों बीमारी तेरे को खींचता है। कभी जब भी तू अन्नाड़ी बनता है।
तेरे को परमेश्वर का जैसा जैसा स्वर्ग पिता ने शब्द कहा और शब्द से जो हमको अभी पूरा दिखाई देता है वो शब्द से बनाए, तो वही ताकत, उसकी खुद की ताकत, उसका जैसा हमको इंसान को स्वर्ग पिता ने बनाया है। तो हमको हमारा दूसरों का श्राप देगा तो श्राप खुद को लगता है, दूसरों को नहीं लगता। तुम जब श्राप देता है वो श्राप एक बीज का जैसा है, वो तेरे जीवन को लगता है। थोड़े दिन में के बाद जो आपने श्राप डाला है वो तेरे को हो जाएगा, तेरी जिंदगी की बर्बादी होएगी। तू दूसरों का बर्बादी के लिए तू श्राप डालता है, वो खुद की तेरी बर्बादी होती है। नहीं तो देख ले, जो लोगों ने श्राप डाला है वो लोग कैसे जिंदगी जीते हैं और कैसे मर के गुजर गए हैं वो तुम खुद देख ले। तेरे बाजू वाले, तेरे खुद घर वाले भी तेरे को शराब डालते थे, खुद माँ बाप बच्चे माँ बाप को डालते, खुद घर का ही अंदर देख ले। जो श्राप डालता है उसके अंदर कितनी बीमारियां हैं देख ले, कितनी गोलियां खाता है देख ले। दूसरों का जो बुरा बोलता है उसका हालत, बदन का हालत देख ले। तो ये सच है कि हमारा जीवन बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा होना चाहिए, तभी कि हमको शैतान तंग कभी भी नहीं कर सकता। एक लफ्ज से शैतान को सीधा उठा के समुंदर में हम लोग फेंक देंगे। ये है परमेश्वर का जैसा ताकत मेरे शब्द में। सात बार के सत्तर गुने तक <clears throat> दूसरों को माफ करने का है। जैसा यीशु मसीह ने हमको इंसान को माफ किया, स्वर्ग पिता ने यीशु मसीह के द्वारा सब हमारी बुराई खत्म कर दिया, हमको पूरा टोटल हमको पूरा का पूरा माफ कर दिया। तो वैसा ही हमारी जिंदगी भी एक दूसरे से होना मांगता है। शैतान तेरे को फौरन तेरा मन में डालेगा, कोई इंसान तेरे खिलाफ बोलेगा तो शैतान तेरा मन में डालेगा, तो वो तेरा दुश्मन है।
उसको तो कभी भी उससे बात नहीं करना, उसका पूरा परिवार को तुम श्राप डालना, उसका बीवी बच्चों को तुम श्राप डालो, उसका पूरा खानदान मर जाने के लिए तुम श्राप डालो, वो कभी भी अच्छा नहीं भुगत पाएगा, वैसा तुम श्राप डालो। ऐसा फॉरेन शैतान तेरे मन में डालता है। लेकिन मैं पवित्र कैथोलिक है, मैं वो सब टाल देता है। मैं सबको यीशु मसीह का जैसा प्यार से सबसे व्यवहार करता है। तो ये होती है बात इस दुनिया में जीने की, जो यीशु मसीह ने पतरस को इधर समझाया कि सिर्फ सात बार नहीं, सौ बार नहीं, जब तक तू तेरी सांस चलती है तब तक। अगर तू गिर गया, फिसल गया इसमें, तो तू स्वर्ग से फिसल गया, तू स्वर्ग में नहीं जाएगा। जो भी तुमने अच्छा कामा किए थे उसका सबका, उसके सबके ऊपर पानी फिर गया। जैसा आदम ईव को हुआ था, आदम ईव पूरा जिंदगी भर तक वो लोग बहुत मस्त थे, परमेश्वर उनके साथ थे। लेकिन जो परमेश्वर ने बोला था मत करो, मत खाओ, वो चीज वो लोगों ने खा लिया। तब से लेके वो लोग गिर गए, उनको परमेश्वर छोड़ के गया। तो उनको खुद के बल बते बुते पे जीना पड़ा, खुद के ताकत पर। उसके बाद उनको जीना पड़ा, हर मजदूरी उनको करना पड़ा। तो इसीलिए अभी जो भी कोई दुनिया में ज़्यादा मजदूरी करता है वो पवित्र कैथोलिक बना नहीं है. खुद के ताकत पर जो मजदूरी करता है वो पवित्र कैथोलिक बना नहीं है. अगर हम लोग पवित्र कैथोलिक बनकर हम लोग चलते हैं तो मेरी ताकत मेरे को लगाने को नहीं पड़ता है. मेरे अंदर परमेश्वर है, तो मैं परमेश्वर की ताकत पर मैं जीता हूँ.
शुक्रिया। स्वर्ग पिता, शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया पवित्र आत्मा। इधर ही बंद करेंगे, कल इधर से आगे बढ़ेंगे। अभी प्रार्थना करेंगे स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, ये इंसान जो यूट्यूब लाइव पर है उसको और उसका पूरा परिवार को, और ये प्रचार जो लोग सुनते हैं उसको और उसका पूरा परिवार को आप कोविड बीमारी और ब्लैक फंगस बीमारी से बचा कर रख। कोई भी बम-, बीमारी लोगों के बदन में है सब खत्म कर दे और चंगाई दे दो और सब कमाई लोगों का करके दे। जो बदन का हिस्सा चलता नहीं है, चलने का बंद हो गया है, वो हिस्सा बराबर से नया कर दे। और जो हिस्सा बदन में नहीं है, पैदाइश से नहीं हुआ, नहीं तो डॉक्टरों ने निकाल के फेंक दिया ऑपरेशन में, वो बदन का हिस्सा वो आप नया डाल दे स्वर्गदूत के से। जो लोग पढ़ाई करते उनका दिमाग बिल्कुल नया कर दे और बड़े मार्क्स में लोगों को पास करवा दे। जो लोग धंधा करते हैं उनका धंधा बढ़ा, जो लोग नौकरी करते हैं उनका पगार बढ़ा और पोस्ट बढ़ा। जो लोग नई नौकरी ढूंढते हैं उनको बड़ी कंपनी में बड़ी पगार की नौकरी दे दे। और जो लोगों को बैठा के रखा है उनका कंपनियां वापस से चालू करके पगार बढ़ा के पोस्ट बढ़ा के लोगों को वापस से नौकरी पर चढ़ा दे। और चमत्कार जिंदगी में देखने के बाद लोगों को यीशु मसीह का जैसा बनने को भी आपका प्यार, आपका कृपा और पवित्र आत्मा का आधार ये लोगों को दे दे। आमीन। अभी पाँच मिनट के लिए हम लोग शब्द कहेंगे स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। Lord Jesus, I eat your flesh. Lord Jesus, I drink your blood. Lord Jesus, you dwell in me. Lord Jesus, I dwell in you. Lord Jesus, I have eternal life in you. Jesus himself bore our sins in his body on the cross, so that we might die to sins and live for righteousness. By the wounds of Jesus, I am healed. 1 Peter 2:24. Jesus answered, It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Matthew 4:4. I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life. Deuteronomy 30:19. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Joshua 1:8. Seek you first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be given to you also. Matthew 6:33. I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Galatians 2:20. Beat your plowshares into swords and your pruning hooks into spears. Let the weak say, I am strong. Joel 3:10. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Jeremiah 29:11. Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. John 14:6. The Son of Man came not to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many. Matthew 28, 28. Be strong and of good courage. Do not be afraid nor be dismayed, for the Lord your, your God is with you wherever you go. Joshua 1 9. Do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. Deuteronomy 31 8. For I am persuaded that neither death nor life, nor principalities, nor powers, nor angels, nor things, nor mm, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Romans 8 38 39. Paul and Silas said to the jailer, Believe in the Lord Jesus, and you and your family will be saved. Acts 16:31 My God will supply all my needs according to his riches in glory.